नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी संस्कृत अनुरागियों का हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो देखने के बाद इस चैनल पर कि ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। मैं आपकी कमेंट की प्रतीक्षा में रामकुमार शास्त्री एक बार फिर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। सरस्वती वंदना हम करेंगे। माँ शारदे को नमन, सरस्वती नमः। शुक्लां ब्रह्म विचार सार परमां आद्यां जगद्व्यापिनी वीणा पुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां। अब बाह्य प्रयत्न में जो हम तीसरी लाइन आगे लगाने वाले हैं उस तीसरी लाइन का नाम है अल्प प्राण। क्या नाम है उसका? अल्प प्राण। और जो एक लाइन हम बांटने वाले हैं उस लाइन का और एक नाम बता रहा हूं मैं आपको, उसका नाम है महाप्राण। <clears throat> तो एक लाइन वाले को तो कौन सा प्रयत्न देंगे भाई? हम अल्प प्राण देंगे। बोले भैया लाइन में लग जाओ, तुमको क्या मिलेगा? बोले साहब अल्प प्राण मिलेगा। और एक लाइन हम और लगाएंगे, उस लाइन वाले को भी हम देंगे। बोले उनको क्या मिलेगा? बोले उनको महाप्राण मिलेगा। तो देखते हैं देख किसको अल्प प्राण मिलता है और किसको महाप्राण मिलता है भैया। और आएंगे केवल व्यंजन, कोई स्वर बीच में घुस जाए तो उसको कह देना देख बेटा ऐसा है, अभी तुझे कुछ नहीं दिया जा रहा तो अपने घर चला जा। अब मान लीजिए साहब जैसे 15 अगस्त 26 जनवरी को हमारे विद्यालय में उत्सव होते हैं और लड्डू वितरण का कार्यक्रम होता है। मैंने सारे बच्चों को लगा दिया, जैसे लड़कियों को मान लो अलग कर दिया कि लड़कियां तो भाई उदात्त अनुदात्त और स्वरित नाम से उनको दिया जाएगा। अब जो सारे के सारे लड़के बच गए उनको मैंने एक लाइन इधर बनाई, एक लाइन इधर बनाई, कुछ को मैंने विवार समास घोष दे दिया, कुछ को मैंने संभारनाद घोष दे दिया, तो छह तो मैं दे दिया ना, तीन तीन तो सबको चले गए ना। अब मैं चाहता हूं कि यार बचे हुए हैं, होता है ना पहले कई बार स्कूलों में बच जाते थे तो दूसरे दिन जो है मास्टर जी बच्चों को बांट देते थे, आप सबको पता है इस बारे में।
तो फिर हम क्या करते थे, दूसरे दिन <laughs> दूसरे दिन लाइन लगाते। अब दूसरे दिन की लाइन को जरूरी थोड़ी पहले दिन की लाइन ही हो, होंगे तो लड़के ही सारे मान लो, लेकिन वो लाइन जो अब की बार लगेगी उसमें मेरे पास एक लड्डू का नाम है अब अल्प प्राण, मैं वो भी व्यंजनों को ही दूंगा, नहीं लड़कों को दे रहा हूं मान लो, और एक है मेरे पास है महाप्राण। अब लाइन लगी तो क्या हुआ कि जो पहले व्यंजन थे, पहले पहला दूसरा साथ था, फिर तीसरा चौथा पांचवा साथ था, अब की बार सब इधर उधर हो गए। अब जो लाइन लगेगी उसमें सीखना हम कैसे सीखते हैं, कहा कि अल्पप्राण कौन है, तो अल्पप्राण के लिए कहते हैं कि जिन वर्णों का उच्चारण करने पर या करने में कम प्राणवायु लगती है। देखो अल्प का मतलब थोड़ा, प्राण का मतलब प्राणवायु, प्राण का मतलब जी नहीं है कि जिसमें ज्यादा जी लगता हो जिसमें कम जी लगता हो, यानी ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने में कम प्राणवायु लगती है। तो लिखेंगे उच्चारण में कम प्राणवायु लगती है। कुछ ऐसे वर्ण होते हैं, ऐसे व्यंजन वर्ण होते हैं जिनका जब हम उच्चारण करते हैं तो उच्चारण में कम, अल्प क्या लगती है, प्राणवायु लगती है। जब भी हम इनका उच्चारण करेंगे हमें कम हवा की आवश्यकता होगी, ज्यादा प्रेशर लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में कम प्राणवायु लगे, कम हवा की आवश्यकता हो, उसको तो हम क्या कहते हैं, अल्प प्राण कहते हैं। बोला जी ये अल्प प्राण कौन कौन हो सकते हैं, तो इधर देखिए, बोला अल्प प्राण में कौन कौन आते हैं, तो अल्प प्राण के लिए लिखा है कि इसमें आएंगे वर्गों के, किनके, वर्गों के प्रथम, वर्गों के प्रथम, तृतीय और पंचम वर्ण, और इसके अलावा एक आता है आपका यण वर्ण का समूह है। कौन से वर्णों का समूह है? यण वर्ण का समूह। हम चाहें तो इसको सीधा भी पढ़ सकते हैं, पता कैसे, उच्चारण करके देख लेना आप। जैसे उच्चारण करते हैं, मान लीजिए मैंने लिखा यहाँ पर कौन, क, ये लिखा मैंने क। अब इसका उच्चारण करो, आप कैसे करोगे, क। दूसरा वाला अक्षर कौन है, ख। उसी प्रकार से तीसरा क्या करेंगे हम, जैसे ग। उसी प्रकार से चौथा क्या करेंगे, घ। पांचवा हम क्या करते हैं, जैसे न, है ना। तो पहला, तीसरा और पांचवा ऐसे अक्षर हैं, व्यंजन वर्ण हैं, जिनके उच्चारण में कम प्राणवायु लगती है, इसलिए उनको हम क्या कहते हैं, अल्प प्राण कहते हैं। लेकिन कुछ वर्ण ऐसे भी हैं जिनके उच्चारण में अधिक प्राणवायु लगती है। ऐसे भी वर्ण हैं जिनका जब हम उच्चारण करेंगे तो उच्चारण में कम नहीं, बहुत अधिक या ज्यादा प्राणवायु लगती है, अधिक प्राणवायु लगती है। जब इनके उच्चारण में अधिक प्राणवायु लगती है तो इन वर्णों का नाम ही ज्यादा प्राणवायु लग देंगे। ज्यादा को यहाँ महाशब्द से बताया है, इसलिए हम कह देंगे कि वो महाप्राण वाले हैं, अधिक प्राणवायु वाले हैं। बोला कैसे, तो बोला इसमें कौन कौन से आएंगे, तो वो हम सीख भी सकते हैं और बना भी सकते हैं। बोला इसमें कौन कौन से आएंगे, तो देखो मैंने वहां आपको क्या पढ़ने के लिए कहा, बोला क। फिर मैं जब आपको कहूँ कि इस अक्षर को पढ़ के बताओ कैसे पढ़ोगे, तो इसको क थोड़ी पढ़ सकते हैं, बोला क।
काम करने जाते हो या खाम करने जाते हो तो मतलब काम ही होता है ना। खरगोश पकड़ना है कि खरगोश पकड़ना है? तो जब पहले का उच्चारण करोगे तो वहां कम जोर लगाना पड़ेगा क, यहां उच्चारण करोगे तो ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा ख। वहां आपने उच्चारण किया तो क्या लिखा है? ग। जबकि मैं आपसे कहूं कि इसका उच्चारण करो तो अब आप इसको ग थोड़े बोलोगे, इसको बोले घ, इसका उच्चारण करो बोले ग। इसी प्रकार से आगे देखिए साहब, मैंने कहा जैसे इसको पढ़ो तो आप क्या पढ़ोगे? च, जबकि इसका उच्चारण करने में छ। मैंने कहा इसको पढ़े आप, इसके बाद में ज, और मैं जैसे कहूं कि आप इसको पढ़िए तो आप क्या पढ़ोगे? झ। उसी प्रकार से पंचम जो अक्षर आता है उसका उच्चारण है यहाँ, ऐसा तो नहीं होता ना, यही होता है केवल। अगला वर्ण देखते हैं। कहा कि इसको पढ़ के बताइए कैसे पढ़ोगे? टा, लेकिन ये क्या है? ठा। ये बहुत प्यारा होता है ना, ठटेरा बोलते हैं इसको। ठटेरा पता क्यों बोलते हैं? इसका पेट जो होता है ना ठटेरे की तरह होता है। देखिए अब कितना प्यारा इसकी साइज देखिए, इसकी बनावट देखिए अक्षर की। इसके बाद में क्या है? जैसे डा, इसके बाद वाला क्या? ढा। बोले पंचम अक्षर कौन है? बोले ना, कर्ण होता है तो नहीं होता है ना। उसी प्रकार से यहां बढ़े आगे, अगला जो हमारा वर्ग है उसमें कौन सा अक्षर आता है? बोले ता। उसके बाद में इधर क्या आएगा? बोले था। तीसरा अक्षर है आपका द। चौथा अक्षर कैसे पढ़ते हो आप? ध। बोला पंचम अक्षर कैसे पढ़ते हैं? बोले ना ना। पंचम वर्ण का जो हमारा अक्षर होता है पहला, उसका नाम होता है प, जबकि यहां पढ़ोगे दूसरे अक्षर को तो कैसे पढ़ोगे? फ। इसी प्रकार से यहां पढ़ोगे तो तीसरे अक्षर को ब, जबकि यहां चौथे अक्षर को कैसे पढ़ा जाएगा? भ। और पंचम जो वर्ण होता है पंचम वर्ण का, उसका नाम होता है म। तो पहला, तीसरा, पांचवा जब हम पढ़ रहे हैं तो उच्चारण में हमको कम जोर लगाना पड़ रहा है, यानी कम हवा की आवश्यकता पड़ रही है। क, ग, च, ज, ञ, ट, ड, ण, त, द, न, प, ब, म। जबकि इधर इधर आपका ख, ग ऐसे काम नहीं चलेगा। ख, घ, छ, झ, ठ, ढ, थ, ध, फ, भ, ऐसे। इनको सबको मैंने स्वर के साथ इसलिए पढ़ा कि उच्चारण कर रहे हैं ना, तो उच्चारण करते समय स्वर का संयोजन कर दिया जाता है। तो नियम भी देखो इसी से बन सकता है ना। क्या बोला मैंने? वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण और यम वर्ण भी आते हैं। तो लीजिए साहब, हम यम वर्णों को भी लेते हैं। कौन है यम वर्ण? य, व, र, ल। ये भी आपके यहाँ आ जाएंगे अल्प प्राण और महाप्राण में। अब हालांकि ये सब वर्गीकरण जो मैं अब लिखने जा रहा हूं वो आपका यहाँ किया नहीं गया है, फिर भी आप बार बार बोलते रहते हैं, इसलिए मैं लिख रहा हूं कि आप जब आपको पता है कि पंचम वर्ण का उच्चारण स्थान मुख और नासिका होता है, ऐसे ही एक वर्ण और होता है, उसका नाम होता है हमारे अनुस्वार। तो वो अनुस्वार वर्ण भी आप चाहो तो यहाँ ले सकते हो, रटने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली ऐसे याद कर सकते हो कि भैया पंचम वर्ण के समान इसका उच्चारण होता है, इसलिए अनुस्वार को भी आप यहाँ ले सकते हो। बोले यहाँ कौन कौन आएगा? अब जो यहाँ नहीं आएगा वो यहाँ आ जाएगा ना। तो लो देखे, दूसरा, चौथा, तो लिख दूं, परिभाषा बना दूं, कौन कौन से बच गए? वर्ग का वर्ग का कौन कौन सा अक्षर है? दूसरा चौथा वर्ण है। इसके अलावा साथ में कौन चल रहे हैं? बोला उधर यण आ गए तो उधर कौन आएंगे? शलवर्ण आएंगे। ये तो ग्रंथकार का है कि भैया सलवर्ण और ये आपके दूसरा चौथा वर्ण आ गया। लो दूसरा चौथा मैंने लिख ही दिया है। सलवर्ण आप मुझे बता दो कौन है सलवर्ण आपके? श, श, स, और ये कौन है? है। अब उधर अनुस्वार आ गई तो कॉमन सेंस की बात हम यहाँ क्या लिख देंगे? विसर्ग इधर लिख देंगे, है ना, इस प्रकार से। अब इसमें तो कौन आ गया आपके? यण आ गए ना यहाँ पर। ये देखिए आपने साहब यण को भी यहाँ ले लिया तो ये यण वर्ण आपके यहाँ आ गए। जबकि जो शलवर्ण है आपके उसने कहाँ ले लिया आपने? बोला साहब शलवर्ण मैंने यहाँ ले लिया। इस प्रकार का ये वर्णों का विभाजन हो गया। अब इसका हम संस्कृत में चाहें तो सूत्र बना सकते हैं कि वर्ग का, वर्गों का, तो वर्गों को बनाने के लिए संस्कृत में क्या लिखते हैं? वर्गस्य वर्गयो वर्गाणाम, वर्गों का वर्गाणाम। कौन कौन है भैया? पहला अक्षर है प्रथम, तीसरा अक्षर है तृतीय, पांचवा अक्षर है पंचम। तो ये तो आ गए आपके तीन अक्षर। कौन कौन से? प्रथम, तृतीय, पंचमाह, पहला, तीसरा और पांचवा। बोला इसके अलावा और भी हैं। बोले इसके अलावा कौन है? बोले साहब इसके अलावा यण भी तो हैं। तो इसको लिखा है उन्होंने यणः च, और यण भी हैं। बोला इन सब का बताइए कौन सा प्रयत्न होता है? तो लास्ट में हम क्या पढ़ रहे हैं? अल्प प्राणी तो पढ़ रहे हैं। तो सारे के सारे अक्षर बोले क्या हैं? अल्प प्राण है। बहुत सारे हैं ना, इसलिए इनको क्या लिखा है वहां पर? अल्प प्राणाः। क्या लिखा है? अल्प प्राणाः। बोलो एक बार, वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमाः यणश्च अल्प प्राणाः। वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमा यणश्च अल्प प्राणा। ये तो मैंने आपको बोला ना कि आप पढ़ोगे कुछ पूछेगा अल्लाह बता तो संस्कृत पढ़ाएगा इसका बता देंगे। ले तेरे मास्टर जी ने तो बताया नहीं, इसलिए मैं सब बता रहा हूँ आप। बोला इसका सूत्र भी बनाना आसान है। वर्गों का कौन कौन? तो वर्गों के आ रहे हैं इसमें दूसरा और चौथा अक्षर। तो यहां लिखते हैं वर्गाणाम, किनका? वर्गों का, सभी वर्गों का आता है ना। तो वर्गाणाम कौन कौन सा अक्षर आया इसमें? बोला दूसरा और चौथा अक्षर आ रहा है। तो लीजिए साहब हम लिखते हैं वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ। वर्गाणाम द्वितीय और चतुर्थ, दो ही है ना इसमें तो, तो द्वितीय और एक कौन सा अक्षर है? चतुर्थ। तो दो है, द्विवचन आएगा, दूसरा और चौथा वहां बहुवचन आएगा, तीन थे वो। तो द्वितीय चतुर्थौ, और साथ में कौन है? बोला सल प्रत्याहार भी तो है, तो सलश्च। और बताइए इन सब का प्रयत्न कौन सा हो जाएगा? बोला ये सब महाप्राण वाले हैं, इसलिए इनको कहते हैं महाप्राणाः। तो वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमा यणस अल्प प्राणाः, वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः। इस प्रकार से इनका विभाजन किया गया है। हो गया ना सूत्र? बोलो देखिए एक बार कैसे पढ़ोगे। वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमाः यणस्य अल्प प्राणाः वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः। और ये दीवार खींच देता हूं बीच में, लड़ाई ना हो ताकि किसी की। ये दीवार समझ में आ गई भाई मेरी बात? तो देख लो साहब, मैंने वहां पर तीन तीन पहले दे दिए हैं, तीन तीन के बाद में अब एक एक मैंने और बांट दिया, एक आपका अल्प प्राण बांट दिया और एक आपका मैंने महाप्राण बांट दिया। तीन और तीन छह पहले मैंने दे दिए हैं व्यंजनों को ही, और एक एक और दे दिया, तो व्यंजनों को मैंने टोटल कितने दे दिए? आठ दे दिए हैं। अब मान लो परीक्षा में आ जाए कि पहले तीसरे पांचवें का कौन, तो अल्पप्राण है, दूसरे चौथे का कौन, तो आप कह देंगे जी महाप्राण है। ये तो व्यंजनों की कहानी खत्म हो गई पूरी की पूरी। अब यहाँ क्या समझे आप? तो जो समझे हो इधर देखो आप क्या समझे हो, ठीक है, कि जब हम <clears throat> इनको पढ़ रहे थे और परीक्षा में मान लीजिए ऐसा कोई सवाल हमसे आ जाता है कि बता भैया इसका क्या होगा, तो हम कैसे बताएंगे? वर्णी तो आएंगे ना हमारे, जैसे मान लीजिए क आ गया, ट आ गया, थ आ गया, म आ गया, ऐसा या है आ गया, ये आ गया, ऐसा आ जाए परीक्षा में। अब हमको देखना है कि व्यंजन वर्णों के कितने कितने प्रयत्न आते हैं, आपको मैं बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आप ये सोचना कि यार अल्पप्राण है कि महाप्राण है, तो अल्पप्राण को तो वैसे भी यार रखने की जरूरत नहीं, कमजोर आता है तो अल्पप्राण है, ज्यादा आता है तो महाप्राण है। यण का अल्पप्राण है, सल का महाप्राण है, एक तीन पांच का अल्पप्राण है, दो चार का महाप्राण है। अब बताइए पहला अक्षर है ना, तो अल्पप्राण और महाप्राण में तो क्या आ गया? अल्पप्राण, ए मतलब अल्पप्राण। ट क्या है? पहला है अल्पप्राण है। थ क्या है? अरे भैया ये तो दूसरा है महाप्राण। म क्या है? पांचवा है अल्पप्राण। है क्या है? सल में आता है ना महाप्राण, और यण में यह आता है, इसलिए इसका क्या हो जाएगा? अल्पप्राण। मैं समझ रहा हूं आप मेरे साथ चल रहे होंगे, समझ रहे होंगे बात को। तो एक तो अल्पप्राण और महाप्राण में से एक प्रयत्न तो आपको व्यंजन को देना ही पड़ेगा। एक लड्डू तो आपने दे दिया भैया, तो इस लाइन का तो अल्पप्राण का ले जा, और तो दूसरे चौथे थोड़ा ताकत पर है, बढ़िया है, हष्ट-पुष्ट, तो महाप्राण ले जा। फिर आपको क्या करना पड़ेगा? अब तीन तीन और देने पड़ेंगे। तीन तीन का मतलब या तो विवार श्वास अघोष देना पड़ेगा या समारनाद घोष देना पड़ेगा। लो बारह है तो अघोष विश्वास, नहीं है तो समारनाथ घोष। बारह में आता है क्या? पहले नंबर का ये आता है, इसका मतलब अघोष वी, वी मतलब विवार, और बताइए क्या था साथ में? विश्वास। लो खत्म काम बस। पहले में आता है क्या? बोले आता है, इसका मतलब बारह में अघोष विश्वास है। आता है क्या? बोला नहीं आता साहब। आता है क्या? बोले दूसरे में तो आता है ना। बोले बारह में आता है, इसका मतलब अघोष विवार श्वास। मां बारह में आता है क्या? नहीं होता, इसका मतलब अघोष विवार श्वास नहीं है। तो फिर बोले क्या होगा? बोले भाई उल्टा हो जाएगा, संवार नाद घोष, जो उस लाइन में नहीं जाएगा वो दूसरी लाइन में आ जाएगा। है आता है क्या? तुरंत याद है यार ये बेवफा था, पहली बार बेवफा। अच्छा यही परीक्षा में आता है, आपको ध्यान रहे, यदि बाह्यप्रयत्न पूछता है ज्यादा इसी का, क्योंकि हमने क्या कर रखा है कि सल वर्णों को एक एक बाइंड कर रखी है, बॉन्डिंग कर रखी है हमने, इसलिए हम सोचते हैं कि जहां तीनों से वहां है, इसलिए इसको थोड़ा वहां ज्यादा पूछ लेता है। तो ये कहाँ जाएगा? हंसे संवारनाथ घोष, क्योंकि बारह और तीनों से में तो आता ही नहीं ना ये, तो यहाँ चला जाएगा। अब ये देखो, देखे आता है कि ये आपका बोला तीनों से और आता है केवल बारह आता है, बोला उसमें नहीं आता इसलिए उधर पटक लो, बोला क्या हो जाएगा? संवारनाद घोष हो जाएगा। अब एक व्यंजन के देखो चार प्रयत्न हो गए बाह्य, या तो अल्पप्राण महाप्राण में से एक हुआ, जैसे क का अल्पप्राण अघोष विवार श्वास, थ का महाप्राण अघोष विवार श्वास, मैं का अल्पप्राण संवारनाद घोष, एक दो तीन चार, हमेशा चार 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 चलेंगे। ऐसा मैं आपको सिखाने वाला हूँ, थोड़ी देर बाद में हम एक साथ सबको लिखने का प्रयास करेंगे। तो भैया या तो उसको अल्पप्राण महाप्राण में से दे दो, पहले एक एक लड्डू बिल्कुल सीधा पढ़ा रहा हूं मैं आपको, और फिर यदि उसको एक अल्पप्राण महाप्राण में से हो जाए एक लड्डू दे दो, उसके बाद तीन लड्डू और दे दो। बोला क्या दें? बोले बारह में आता है तो अघोष विवार श्वास दे दो, नहीं आता है तो फिर संवारनाद घोष दे दो। अब इसके बाद में हमारे बचते हैं तीन और, जिनको हम करेंगे लिखने के बाद। पहले आप इनको लिख लो, व्यंजनों के है ना, लिख लेते हैं पहले। <clears throat> तो लिखिए आप, क्या पढ़ रहे थे हम? बाह्य प्रयत्न। तो लिखो साहब बाह्य प्रयत्न, बाह्य प्रयत्न, बाह्य प्रयत्न। संख्या कितनी है इनकी? ग्यारह। लिखिए आप ग्यारह। अब अनुस्वार विसर्ग का यदि हम बांटना चाहें ना, तो आपकी विसर्ग यहाँ आती है, अनुस्वार यहाँ आती है, लेकिन ये विभाजन कहीं किया नहीं गया है, ये सिर्फ हम ज्ञान झाड़ने के लिए बीच में ठूंसते जाते हैं बिना बात। तो आप लिखें, हाँ कॉपी को आयताकार कर लो ताकि अच्छा लिखने में आ जाएगा, ये भी आ जाएगा, ये भी आ जाएगा, और वो दो भाई साहब है ना आगे, वो भी उसी में आ जाते हैं ना। तो इस तरह से बांट लें सुंदर से, नीचे तक बढ़ते चले। आपका ये मान लो बराबर में नहीं आ रहा तो उसको नीचे ले लो, यहाँ कोई दिक्कत ही नहीं, पहले ये लिख लो, फिर इसके नीचे ये सेट कर लो, फिर ये लास्ट में सूत्र आ जाएगा। लिखे आप इसी तरह सेम टू सेम। बाह्य प्रयत्न कितने हैं? ग्यारह। एक तरफ से लिखते चले, जगह जैसे बचेगी उसमें लिखते चलेंगे। तो सबसे पहले लिखो आप विवार श्वास अघोष, पहला कॉलम उसमें लिखे आप, लाइन वगैरह सब बाद में खींचेंगे हम, क्या पता इसकी बाउंड्री कहां तक आए। तो लिखे आप विवार श्वास अघोष, विवार श्वास अघोष, विवार श्वास अघोष। कैसे याद करेंगे? तो लिखो बारह का अघोष विश्वास, बारह का अघोष विश्वास, बारह का अघोष विश्वास, अघोष वी और श्वास को अंडरलाइन कर लो। बारह का अघोष विश्वास। बोला कौन कौन आएंगे इसमें? हो गया ना कंफर्म अपने आप। तो लिखो वर्ग का, वर्ग का पहला दूसरा वर्ण, वर्ग का पहला दूसरा वर्ण और तीनों स। तो लिख लो आप, पहला दूसरा वर्ण प्लस तीनों स। लिखिए आप, क ख, पहला दूसरा कौन आ रहा है? क ख, फिर कौन आ रहा है आपका? च छ, फिर आ रहा है आपका ट ठ, फिर कौन आ रहा है आपका? त थ, आगे क्या लिखेंगे? प फ, प फ, तीनों सभी आ रहे हैं तो मैंने साथ में लिखा है इसको, स स स, स स स, स स स। इसके अलावा कौन है आपके? तो पहले लिखे यहाँ पर नीचे कर लें आराम से, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ लिख लें आप। क ख जीवामूलीय, रटना नहीं है इनको, दिमाग से ऊपर रखना क्योंकि परीक्षा में पूछेगा नहीं आपसे। लेकिन ज्ञानी जो हमारे आसपास के लोग हैं कई बार, बता सीखा है ना तू, उस मास्टर से पढ़ के आया तू, बता फिर मुझे। अर्ध विसर्ग पापा हो तो पद्मानी है, है ना, और पहले दूसरे के यम तो चार होते हैं ना, पहले दूसरा तीसरा चौथा आता है, लेकिन इसमें पहला दूसरा जाएगा तो कुमकुम यम, कुमकुम यम। ठीक है भैया। और मैं लिखूंगा नहीं, लेकिन फिर भी आपका मन कर रहा हो कि नहीं साहब हम तो इसमें लिखे हैं, अनुस्वार और विसर्ग को कहाँ लेके जाऊं मैं? तो अनुस्वार और विसर्ग में से आप विसर्ग को यहां लेके आते हो, जबकि अनुस्वार को यहां ले जाते हो आप। अब आगे बढ़े आप, सूत्र बनाओ, क्या लिखेंगे? खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च। रटना नहीं है, सीधी सी बात है, इसको समझ लियो तो ये अपने आप याद हो जाएगा। खर पहला दूसरा और तीनों से, इनका क्या होता है? विवार श्वास अघोष होता है। तो खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च, कि खर वर्ण विवार वाले होते हैं, समास वाले होते हैं, अघोष वाले होते हैं। ठीक है, खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च। चलो भैया, जो यहां नहीं वो इनके ठिकाने में। तो लिखो संवार नाद घोष। विवार का उल्टा संवार, श्वास का उल्टा नाद, अघोष का उल्टा घोष। तो तीन जो उधर वाले व्यंजन वर्ण नहीं है उनको ये मिल जाएगा, सबको मिल जाएगा तीन तीन। तो लिखे संवार नाद घोष किनका है? तो लिखें <clears throat> वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण, वर्ग का तीसरा जो बच गया रटना नहीं है इसको, बस रटना तो इसको ये कि हाँ बारह का घोष विश्वास, बाकी सबका वो तीन चार पांच वर्ण प्लस है वर्ण। कौन है वो तीन चार पांच? ग घ ङ ज झ ञ ड ढ ण द ध न ब भ म। उतारे तीसरा चौथा पांचवा अक्षर, तीसरा चौथा पांचवा अक्षर लिखें ग घ ङ। दूसरे वर्ग में है ज झ ञ। बिना देखे भी तो लिख सकते हैं इनको, पढ़े थे ना किस जमाने में, लाखों करोड़ों साल पहले हम इनका अध्ययन कर चुके हैं। ग घ ङ ज झ ञ ड ढ ण ड ढ ण द ध न ब भ म, ब भ म। साथ में है और यह वरल अक्षर भी इसके साथ ही चलेंगे। तो है य वर ल, पांच और जुड़ गए इसमें, ये उन्नीस वन पांच तीन पंद्रह चार बीस हो गए इसमें। और उसके अलावा देखो जिह्वामूली पद्मानी तो होता है इधर का ही होता है, उधर होता ही नहीं है। यम जरूर इधर तीसरा चौथा आ जाएगा। तो तीसरा चौथा जो यम है उसमें कैसे लिखेंगे हम? गुम और घुम, ये तीन दो आपके यम यहां आ जाएंगे, गुम घुम, ये यम आपका यहाँ, इसको रटना ही नहीं है, सीधी सी बात है, यहाँ गग है तो यही आएगा। सूत्र बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, सब वर्णों क्या कहते हैं, हाय वर्ल से लेकर के जबरदस्त के श तक हश, तो लिखे हशा हस संवारा नादा घोषाश्च, हसह संवारा नादा घोषाश्च।
हसह संवारा नादा घोषाश्च। हसह संवारा नादा घोषाश्च। घोषाश्च। हसह संवारा नादा घोषाश्च। हसह संवारा नादा घोषाश्च। तो मैं बारह में हूं तो अघोष विश्वास है, नहीं हूं तो भैया फिर संवार नाद घोष। हसह संवारा नादा घोषाश्च। आगे बढ़ो। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, अल्पप्राण और महाप्राण में फिर लाइन लगा रहे हैं एक बार और। किसी को हम क्या देंगे, अल्पप्राण देंगे, और किसी को हम महाप्राण देंगे, लेकिन हम प्राण जरूर देंगे। तो एक है आपका अल्प प्राण और एक भाई साहब है आपके महाप्राण। दे किसके लिए रहे आप? उनके लिए नहीं दे रहे, यहां हम वर्णों के लिए दे रहे हैं प्राण। अल्प प्राण के नीचे लिखो बाबा बना के, जिन वर्णों के उच्चारण में, जिन वर्णों के उच्चारण में कम प्राणवायु लगती है, कम प्राणवायु लगती है, वे अल्प प्राण वर्ण कहलाते हैं। उच्चारण में कम प्राणवायु लगती है, वे अल्प प्राण कहलाते हैं, वे अल्प प्राण कहलाते हैं, अल्प प्राण कहलाते हैं। कौन है भाई वो अल्प प्राण? तो लिखिए इसमें कौन आया, वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवां वर्ण प्लस यण वर्ण। तो नीचे एरो लगा के लिखे, वर्ग का पहला, तीसरा, पांच वर्ण, पांचवां वर्ण प्लस यण वर्ण, यण वर्ण हो गए ना। कौन है भाई वो पहले, तीसरे, पांचवें? तो लिखो कगंगा, चजैया, टाडाना, तादना।
टडण तदन पबम पबम पबम। तो क ग च ज टडण तदन पबम। इसके साथ कौन है? यवारला, यवरला हो गया। और एक है आपका अनुस्वार, यवरल अनुस्वार। अनुस्वार आपकी जिज्ञासा के लिए लिखा है मैंने, अनुस्वार। सूत्र क्या बनाओगे? वर्गों की, किनके? वर्गों के प्रथम तृतीय पंचमाः यणश्च वर्गाणाम, वर्गों के प्रथम तृतीय पंचमाः यणश्च अल्प प्राणाः, यणश्च अल्प प्राणाः। और यण कौन है? अल्प प्राण है, अल्प प्राण है। ओके भैया, जो अल्प प्राण नहीं है वो कौन है? महाप्राण है। तो लिखो महाप्राण, द बिग प्राण, महाप्राण। महाप्राण में लिखो, जिन वर्णों के उच्चारण में, जिन वर्णों के उच्चारण में अधिक प्राणवायु लगती है, जिन वर्णों के उच्चारण में अधिक प्राणवायु लगती है उन्हें महाप्राण वर्ण कहते हैं, उन्हें महाप्राण वर्ण कहते हैं, उन्हें महाप्राण वर्ण कहते हैं। कौन है भाई उसमें? तो लिखो उसमें है वर्ग का दूसरा चौथा वर्ण, वर्ग का दूसरा चौथा वर्ण, और कौन है? प्लस शल वर्ण, प्लस शल वर्ण। ठीक है। अब पहला दूसरा दूसरा चौथा कौन सा है हमारा? तो ख घ, लिखें इसको आप, ख घ।
छ झ, छ झ, ठ ढ, ठ ढ, थ ध, थ ध, और एक आपका फ भ, फ भ। शल में कौन कौन आ रहे हैं आपके? तीनों श और है, श श स है, श श स है, और उधर अनुस्वार उधर कौन आ गया आपके? विसर्ग। क्या है? विसर्ग। इन सब के बताओ कौन होते हैं भाई? महाप्राण होता है ना। तो दूसरा चौथा और शलवर्ण तो लिख दिया, देखो मैंने लिखा वर्गाणाम, सूत्र बना रहे हैं हम, वर्गाणाम, वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ, वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः, वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः, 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 महाप्राणाः। द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः। कितने हो गए आपके? तीन और तीन छह गए ना, और दो आपके गए अल्पप्राण और महाप्राण। और मैंने आपसे कहा था कि व्यंजनों के, देखो यहाँ भी व्यंजन ही पढ़ रहे हैं हम अलग अलग लाइन में, वहां भी आपने व्यंजन ही पढ़े थे। इससे पहले भी आपने जो पढ़े हैं व्यवहार श्वास सघोष, इसमें व्यंजन जो यहाँ नहीं आया वो आपका यहाँ गया, तो यहाँ पर भी आपने क्या पढ़े? व्यंजन। अब जब तीन और तीन छह कितने होंगे? छह हो गए, तीन और तीन छह, छह के बाद आपने पढ़ा सातवां अल्पप्राण, एक पढ़ा आपने आठवां महाप्राण। अब मेरे पास ग्यारह में से आठ चले गए भाई साहब, तो सीधी सी बात है जब ग्यारह में से आठ जाएंगे तो फिर मेरे पास कितने बचेंगे? तीन।
तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूं आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छे प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम।